Hello friends, happy home garden Asha की गार्डन में आप सभी को वेलकम है। आज मैंने आपको hard pruning के बारे में बोल दूंगी। मेरे को हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिल गया है। Hard pruning कब करना है, क्यों करना है और कैसे करना है, कब किया तो इसका हंड्रेड परसेंट रिज़ल्ट आपको मिल सकता है। चलिए आज मैं एक्सपीरियंस के साथ मैं ऑलरेडी रिज़ल्ट पा लिया है, वही मैंने आपको दे रही हूँ। Hard pruning कभी भी एक साल के ऊपर रहना है प्लांट, कौन सा भी प्लांट हो एक साल के ऊपर रहे तो उसका स्टेम और रूट मजबूत रहते हैं। आप hard pruning तब कर सकते हैं। तब hard pruning कर दिया तो आपका कौन सा भी प्लांट, ये मेरा गुलाब का प्लांट है, मैंने hard pruning किया था वन मंथ पहले, पंद्रह दिन में ये रिज़ल्ट मेरे को मिल गया है। एक साल के बाद ही आप hard pruning करिए, तब आपको बहुत सारे ढेर सारे ब्रांचेस ले सकते हैं और हेल्दी प्लांट भी बना सकते हैं। आपको पास देख सकते हैं रिज़ल्ट आपके आगे ही है। ये फिफ्टीन डेज बाद वन मंथ का रिज़ल्ट ये, ठीक है फ्रेंड्स। वो भी मई मंथ में आप hard pruning ज़रूर करिए। अप्रैल मई मंथ बहुत अच्छा मंथ है, रोज़ का हो, हाइबिस्कस का हो, जास्मिन का हो। अप्रैल में कर दिया तो hard pruning May month में स्टार्ट हो जाएगी बारिश। बारिश के वजह से पूरा आपको अच्छा रिजल्ट मिल जाएगा। Thank you friends. आपको वीडियो अच्छे लगे तो, इंफॉर्मेशन अच्छे लगे तो लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए। कुछ भी रहे तो आप कमेंट सेक्शन में बता दीजिए ज़रूर, उसका हाल और उसका कुछ भी रहे तो प्रॉब्लम्स मैंने सॉल्व करने के लिए ट्राई करूँगी। Thank you, धन्यवाद, शुक्रिया, वेलकम.